तो बड़ी खुशी की बात है, अल्लाह ने मुझे बड़ा प्यारा खूबसूरत हीरा दिया है।
और ये भी मैं कहना चाहूँगी कि जो लोग कहते हैं ना सौतने वगैरह, ये कहना बंद कर दें प्लीज़। ये देखें, मैं बचपन में थी जब मेरी अम्मी फौत हो गई थी,
हम्म बातें करते हैं लोग।
हम्म।
तो अब अल्लाह का शुक्र है दो दो माएँ, एक सास और एक नानी।
और इनकी आंखों में आप आंसू देख सकते हैं कि माँ का जिक्र आया तो इनकी आंखों में लगता है कि आंसू आ गए हैं।
तो मैं चाहूँगी कि मैं इनसे पहले मरूँ और इनकी अल्लाह लंबी ज़िंदगी करे।
नहीं नहीं, ऐसी बातें ना ना करें आप।
और <laughs>
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं Social Click को। आज फिर से मौजूद है मेरे साथ उज़्मा आपी। इन्होंने उठाया हुआ है जी बेटा अपना माशाल्लाह से, और बड़ी अम्मी बन गई हैं, आप सब जानते हैं, व्लॉग में भी आप देखते होंगे इनको। और ये बड़ा माशाल्लाह से क्यूट है और इनको जो है पहचानता है, बड़ी बातें करता है इनसे, बड़ा खुश होता है जब ये आवाज़ देती है उसको बुलाती हैं। तो मैं इनसे जानती हूँ कि अपने बच्चों को बड़ा करके इनको क्या शौक़ चढ़ा है कि बच्चों को गोदियों में उठा के प्यार करती हैं, कैसा लगता है। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
बड़ा आपके साथ फिट है और देखें रो भी नहीं रहा, आराम से दूध पी रहा है। आपको क्या शौक़ चढ़ा है अपने बच्चे बड़े करके तो बच्चों को गोदों में उठा के फिरती हैं?
असल में ना मेरी ज़िंदगी में ख्वाहिश थी कि मेरे सात बेटे होते, ठीक है, उनके बीच में मैं बैठ के नज़र ना आती, वो बस किस्मत में नहीं हुआ।
ओए होए होए।
तो माशाअल्लाह अब दो हो गए <laughs> दो हो गए, तो अब हो सकता है इधर कोशिश हो तो सात हो सकते हैं, क्योंकि पहला तो आ गया, बाकी छः रह। <laughs>
और बड़ा अटैच है आपके साथ, आपकी बातें सुनता है, आपकी आवाज़ सुनता है तो बड़ा आगे से रिस्पॉन्स करता है।
मेरे साथ बड़ा अटैच है ये ये ना, मैं कहती हूँ कि मैं इसके ऊपर ना फ़ोन पे भी इसके साथ बात करूँ ना, वीडियो कॉल करूँ, तो ये वहाँ से मुझे उड़ उड़ के पढ़ रहा होता है बड़ा कि।
आपको कैसा लगता है वीडियो कॉल पे? वाह जी वाह।
तो इसकी मम्मा जो है ना, जो छोटी बहन है हमारी खैर से, जो दुल्हन है, वो इससे बातें नहीं करती, वो बस इस तरह ही करती है, बस चुप रहती है, इससे बात कोई नहीं करती।
हम्म हम्म अच्छा,
तो इसलिए जब भी मुझे देखता है तो वो फ़ौरन कहता है कि ये देखे अब सो रहा है, छोना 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 है, ये देखे, हाँ
इसको पता है कि मेरी वीडियो बन रही है और ये बड़ा टिक-टिकी लगा के लाइट को देख रहा है।
हाँ, इसको बड़ा पता था। ये देखे, ये छोटा बच्चा है, ये छोटा मेरा बच्चा है, ये बड़ा अच्छा माशाल्लाह।
ये देखें।
तो इसको ना मिल गई है मुफ्त में इसकी एक मामा, तो ये इसलिए इतना खुश है, ये इसलिए इतना ना मेरे साथ अटैच है।
हम्म
उसके साथ इतना नहीं अटैच, उसके साथ बस चुप रहती है, वो बोलती नहीं।
हम्म
मेरे साथ और मीरब के साथ ये बड़ा अटैच है। तो
आपको कैसा लगता है बड़ी अम्मी बन के?
मैं क्या बताऊँ आपको मेरी क्या फीलिंग्स है। लोगों ने मुझे कहा था जिस दिन आपका जो सौतन है, लोगों ने जो नाम दिया हुआ उसके घर बच्चा होगा ना, उस दिन आपको बड़ी तकलीफ़ होगी, क्योंकि उसी शोहर की आप बीवी है तो उसी की जो है ना वो दूसरी बीवी है तो उनसे बच्चा हो रहा है।
हम्म हम्म
तो मैंने कहा नहीं ऐसा ये देखे सो गया सो गया सदके जाओ।
ये देखिए नाज़रीन, ये अभी सो गया है गोदी में, मतलब इनकी गोद में आके उसको जो है ना माँ जैसा महसूस होता है, माँ जैसी एक हीट जो होती है माँ की गोद की, वो महसूस होती है।
और तो मैं उसकी माँ हूँ ना। हाँ
और आते ही इसने अभी दूध पिया है और अभी लिटरली हम बैठे ही हैं तो वो सो भी गया।
ये मेरा बच्चा है, मेरी जान है, ये तो शहज़ादा है। अल्लाह का शुक्र है। ए, मैं चाहती हूँ कि ये ज़िंदगी लंबी और सेहतमंद गुजारे, जिए और ये नेक हो, अपनी माँ की आँख का वो तारा है, ठंडक हो।
हाँ। हम्म हम्म
तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक करम करेगा और दुआ करेंगे इसके तीन चार बहन भाई और आ जाएं तो फिर रौनक लग जाएगी, क्योंकि अकेला फिर अकेला होता है। मीरत तो एक है लेकिन वो बड़ी हो गई है, तो इसको अब छोटों छोटों की ज़रूरत पड़ेगी।
सही। हम्म
तो पहले तो इसकी सेहत की खैर मांगेंगे और फिर उसके बाद मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। और लोगों ने जब कहा था कि आपको तकलीफ़ होगी, तकलीफ़ मुझे उस दिन बड़ी हुई है क्योंकि मैं डेंगी में थी, मुझे डेंगी हो गया उसके मैं उस दूसरे उसके तीसरे दिन मैं बीमार हो गई थी, मैं इसको देखने भी ना जा सकी।
हम्म जब ये पैदा हुआ था। हम्म आप बीमार थी।
मैंने एक महीने बाद जाके इसका जो है ना वो दिखाया था, एक महीने बाद मैं इसको देखने गई थी।
हाँ। हम्म
तो मुझे कोई भी अल्लाह ना करे ऐसी मेरे दिल में जलन हसद ऐसी कोई बात नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। देखें ये उसकी किस्मत में लिखी गई थी कौसर, निकाह के फ़ैसले रब करता है, ठीक है, हम कौन होते हैं ना करने वाले।
हम्म हम्म
मैं उसमें एक मोहरा बनी जैसे भी, और इस रूह ने दुनिया में आना था, ठीक है, तो ये रूह दुनिया में आनी थी तो उसकी शादी हुई ना।
हम्म आना था, बिल्कुल
तो चार साल लगे जबार को मनाने में भी।
ऐसा ही है।
तो इसको लेके ना गोद में तो एक अजीब सा सुकून मिलता है। मैं ना भी जाऊँ ना घर तो मेरा दिल करता है मैं फ़ौरन भाग के उससे मिल के आऊँ।
हम्म
मेरे ना अंदर से आवाज़ आती थी, ये बात नहीं है।
हम्म
मुझे वो कहता था एक बेबी हमारा और हो जाए जबार, मैं उसे कहती थी बेबी मैं अब बीमार हूँ क्या करूँ कैसे करूँ। ये भी नहीं कहता था कि बेटी हो जाए बेटा हो जाए, लेकिन कहता था एक बेबी और हो जाए।
हम्म
तो मैंने कहा नहीं आप ना, हम आपकी शादी करते हैं। मेरे अंदर से आवाज़ आती थी यार उसका भी हक है, उसका भी दुनिया में एक बेटा होना चाहिए।
बिल्कुल
जैसा कि आपको पता ही है एक हमारी सोसाइटी उसका एक रिवाज है, रस्म व रिवाज है कि बेटे को बड़ी तरजीह दी जाती है, चाहे बेटा ना भी कोई संभाले, ठीक है।
ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। ना भी कुछ संभाले। हालांकि बेटियां जो हैं वो ज़्यादा ख्याल रखती हैं और माँ बाप का जो बाजू बनती हैं।
तो बेटियों हाँ।
आप इनको ही देख लें, माशाल्लाह से इनके वालिद साहब ने भी कहा कि ये बेटों पे भी भारी हैं, मतलब ऐसे काम करती हैं कि बेटे भी नहीं कर सकते।
<laughs> हाँ।
तो अल्लाह पाक इसकी भी ज़िंदगी करे।
हाँ।
आपको ये मुन्ने से ज़्यादा प्यारा लगता है, मतलब कितना प्यारा लगता है नाज़रीन को बताएं।
मुझे ना ये मुन्ना ही लगता है, क्योंकि मुन्ना आज से सोलह साल पहले इतना सा मेरी गोद में था, लेकिन उसको मैं वो मोहब्बत वो प्यार दे नहीं सकी, क्योंकि उस टाइम मेरी ज़िंदगी उलझी हुई थी और मुन्ना मेरे से बहुत दूर आया, मैं उसको छिले में ही छोड़ के जॉब पे चली गई थी।
हम्म। और आपने इतने से को गोद में उठा के कितनी मुश्किलें देखी और जो सफ़र आपने सर्दी की रातों में किया, जो सारी इनकी स्टोरी आप सब जानते हैं, जो गोजरा वाली स्टोरी है जहाँ वहाँ गई हैं, तो अब इतने इतना सा बच्चा गोद में लेके आपको अपनी वो चीज़ याद आती होगी।
हाँ। जी। यही धुंध की रातें थी, याद आ गई। ये अभी दो माह का है, वो एक साल तीन माह का था जब मैं उसको गोजरा लेके गई थी, और इतनी यही धुंध की रातें थी, यही जनवरी था, और सोचें वो मेरे लिए कितना तकलीफ़ दे वो सफ़र था कि मैं आपको बता नहीं सकती।
हम्म। सर्दी थी, हाँ।
और आज जब मैंने इसको गोद में पहले बार उठाया तो मेरे ना ऐसे दिल में एक ठंडक महसूस हुई, जलन नहीं हुई मुझे। लोग जलते हैं, सड़ते हैं, अपने भतीजों भांजियों को मार देते हैं, बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर देते हैं।
हम्म। हम्म
तो इसको देख लें, हालांकि ये उसी यानी कि जिसकी मीरब है, मैं उसके मेरे शौहर में से मीरब का ये भाई है, तो उसी में से ये बेटा हुआ, तो मुझे कोई जलन नहीं।
हम्म मीरब का भाई है।
मैं बल्कि चाहती हूँ कि इसकी लंबी सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी हो और मैं हमेशा इनके साथ खड़ी हूँ, इनकी सपोर्ट के लिए हर किस्म की।
हम्म।
और मैंने उनसे कहा कि ये मुझे ही दे दें, इसको मैं ही पढ़ाऊँगी इंशाअल्लाह। सारे इसका जो मामले तो कल को बड़ा होकर कहेगा कि मेरी मम्मा, तो हो सकता है कि जो मेरी लाइफ में इतने दुख मैंने देखे हैं वो इसके रूप में अब सारी खुशियाँ मुझे लौट आए, ख़त्म हो जाएँ।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
तो इसको लेके ना गोद में तो एक अजीब सा सुकून मिलता है। मैं ना भी जाऊँ ना घर तो मेरा दिल करता है मैं फ़ौरन भाग के उससे मिल के आऊँ।
हम्म
आपको पता है इधर मैं रह रही हूँ, मैंने इन दोनों को मियाँ बीवी को अलहदा छोड़ा है कि नई नई शादी थी, साल हुआ है, मेरे साथ रहते थे, बच्चे भी थे, अच्छा नहीं लगता था।
हाँ। हम्म थोड़ा प्राइवेसी मिल जाए।
थोड़ा प्राइवेसी उनको मिल जाए, दोनों का आपस में प्यार मोहब्बत बढ़ जाए। ये भी मेरी दिल से दुआ है कि मेरे शौहर और जो ये इनकी बेगम है उनका इतना प्यार हो जाए कि वो बस मुझे भूल ही जाए।
हम्म। बेगम है।
ठीक है, तो <laughs> नहीं नहीं मैं नहीं पछताती, मुझे बस बच्चे चाहिए।
ऐसा ना हो कि बाद में फिर आप पछताएं।
आपको पता है मेरी बेटी बनी है सत्रह साल की गुलशन, वो है, फिर ये मेरा बेटा है, फिर मुन्ना है, फिर मीरब है।
हम्म। बिल्कुल।
तो मुझे तो फुर्सत ही नहीं मिलनी बच्चों से, तो मैंने अब क्या इनको टाइम देना और क्या। तो बड़ी खुशी की बात है, अल्लाह ने मुझे बड़ा प्यारा खूबसूरत हीरा दिया है। अल्लाह जिनके पास औलाद नहीं उनको भी औलाद नरीना से नवाजे।
बिल्कुल।
ये दिल से दुआ है, बच्चे को गोद में लेके मैं सबके लिए दुआ करती हूँ, जो भी बे औलाद है अल्लाह पाक उनको नेक और सालेहा औलाद दे।
आमीन आमीन।
और जैसे ये ठंडक बना है मेरे हस्बैंड की और मेरी जो है बहन छोटी उसकी, अल्लाह पाक सबके बच्चों को जो है ना वो उनके माँ बाप की ठंडक बनाए और उनको नेक जो है ना वो करे। तो चाय ले आई हैं इनकी मामा ही, कोई दो लफ्ज़ अगर बोलना चाहें यहीं खड़े होके तो बोल दें। ये ले
Bari Ammi तो अ, साथ मौजूद ही हैं, लेकिन अब जो छोटी अम्मी है ना, ये चाय भी लेकर आई हैं छोटी अम्मी, तो इनसे भी ज़रा बात कर लेते हैं।
बड़ी अम्मी तो बड़ी अम्मी, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। हाँ ये देख, चाय चाहिए छोटी अम्मी के हाथ की है, बड़े मियाँ तो बड़े, छोटी अम्मी सुभान अल्लाह।
सही। छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। <laughs> सही।
बड़े मी बड़ी अम्मी तो बड़ी अम्मी, छोटी अम्मी सुभान अल्लाह है जी। छोटी अम्मी पहली बार मंजरे आम बच्चे के बाद।
पकड़ लें।
हाँ जी, ये मैंने ले लिया हमजा
जी तो नाजरीन, आपने देखा है कि उज़्मा आपी तो थी हमारे साथ, साथ उनके अब बहन भी आ गई है उनकी। ये हमेशा से उनको अपनी बहन मानती हैं और मानती नहीं है बल्कि समझती हैं।
जी। हाँ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये रिज़्क है मेरे हाथ में, जैसे मेरी छोटी बहन है वैसे ये मेरी बहन।
बिल्कुल, क्योंकि मैं मैं इनके पास बहुत ज़्यादा इनके करीब हूँ, आती जाती हूँ और मैंने देखा है कि माशाअल्लाह उनको छोटी बहनों की तरह जो है वो समझती हैं। तो कैसी हैं कौसर आप?
जी बिल्कुल ठीक।
लोग आपको बड़ा देखने के लिए बेचैन है और कमेंट करते हैं लोग कि उनको भी लेकर आए सामने, तो आज आप आ गई हैं माशाअल्लाह से, आपको बहुत मुबारक हो, अल्लाह ने आपको बेटा अता किया और बहुत खूबसूरत है, बड़ा प्यार करता है ये उज़्मा आपी से और अपनी बड़ी अम्मी से।
जी। हाँ जी, ये तकरीबन बाजी पंद्रह दिन ही ना आई उधर, तो बहुत गुस्से से भी ये देख रहा था और लड़ाई जैसे करते।
अच्छा। अच्छा, मतलब उनको ढूंढता है कि किधर गई हैं।
हाँ जी, फिर जब वीडियो कॉल में करती है ना बाजी उज़्मा, पहले ऐसे ऐसे देखते हैं फिर वीडियो।
वो आवाज़ सुन के देखता है कि कहाँ है वो, चेहरा कहाँ पे है वो।
<laughs> हाँ जी।
फिर मोबाइल में देखता है ये।
हम हैं ही सुकून वाले, जो भी गले लगता है वो हमारा ही हो जाता है।
अच्छा। बिल्कुल बेशक।
जी।
और लाखों करोड़ों इंसानियत की जो है वो उनका दर्द का जो है वो मुदावा करने वाली और उनको संभालने वाली, ये देख लें आप, ये कितनी खिदमत भी कर रही हैं। तो अपने इस बच्चे को क्यों ना प्यार करेंगी जो दूसरों बच्चों को प्यार करती हैं और जाके जो है उनकी हेल्प भी करती हैं। कौसर, आपको कैसा लगता है?
ये
सच सच बताइएगा, क्योंकि ये कह रही हैं कि आप के जो है ना इसके साथ बातें नहीं करती हैं, तो ये मैं बातें करती हूँ तो ये मुझे पहचानता है, मेरे साथ खेलता है।
अच्छा लगता है।
आप क्यों नहीं बातें करती?
बस ये चुप,
मैं मैं बस वैसे ही खिलाती हूँ इसे बातें नहीं करती।
बातें नहीं करती।
बातें नहीं करती।
नहीं।
अच्छा, इसलिए आपकी आवाज़ का उसको आइडिया नहीं है, तो ज़्यादा जो कानों में आवाज़ गूंजती है ना वो ये आवाज़ है।
वो बाजी की है।
<laughs> ये आवाज़ गूंजती है तो वो जैसे ही सुनता है ना तो वो बड़ा आगे से रिस्पॉन्स करता है।
और ये मेरे पास एक बात है मेरे पास ये सोता भी नहीं है।
अच्छा, अगर आप इनके साथ लेटा हो तो सो जाता
हाँ, ये मेरे साथ सोता है, ये मेरे
बाजी के पास जाता है ये देखे अभी भी।
है।
हाँ,
हाँ।
अभी भी।
सारा दिन इसको लेके बैठी रहती, सोता नहीं, इधर आता ही जाता है तो बस इधर।
ये अभी हमने अभी वीडियो स्टार्ट ही की थी, मेरे ख्याल पाँच छः दस मिनट हुए होंगे, तो भी इन्होंने फीडर इसके मुंह में दिया, उसने दूध भी नहीं पूरा पिया और उनकी गोदी में आके सो गया।
हाँ जी।
हम्म, ये है बड़ी अम्मा की गोद।
देख लें, हो सकता है ये थोड़ा और बड़ा हो के, बल्कि ऐसा अल्लाह करे कि ऐसा हो कि ये इनके साथ ज़्यादा अटैच हो, तो आपको कभी जेलसी तो नहीं फील होगी?
जी। नहीं अल्लाह ना करे ऐसे।
चलो, अपनी आप लाइफ आपने जितना भी टाइम गुजारा है इकट्ठे, जितना माशाल्लाह से अच्छा टाइम गुजारा है, तो बाजी के लिए कोई दो लाइनें, दो लफ्ज़ अपनी तरफ से कुछ बोल दो, ऑडियंस जो है ना देख रही है।
जी सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया बाजी का जो मुझे अपनी बहन समझ के रखा है इन्होंने। और बहन समझा नहीं बल्कि माना भी है और कहती भी है।
हम्म हम्म हम्म।
और ये भी मैं कहना चाहूँगी कि जो लोग कहते हैं ना सोतने वगैरह ये कहना बंद कर दें प्लीज़ ये देखें प्लीज़।
हम्म, बातें करते हैं लोग।
वो सोता नहीं कहते हमेशा।
हम्म, बल्कि जब ये बीमार भी हुई थी तो लोग कहते कि वो कहाँ है, तो उस वक्त इनका बेबी हुआ हुआ था, वो बिज़ी थी और ठीक भी
तो उसके ये हुआ था,
जी।
नहीं थी, तो अब माशाल्लाह से वो सामने आ गई हैं। तो ज़रूरी नहीं कि कोई चीज़ आपके सामने नहीं है या आप देख नहीं रहे तो आप उसको गलत समझना शुरू कर दें।
जी।
ये अभी आपके सामने बैठी हैं और ख़ुद से कह रही हैं कि माशाल्लाह दोनों बहनों की तरह रहती हैं।
ये कल हम, हम इनको घर से इधर लेके आए थे क्योंकि आज वो हमने उम्रे के लिए देग बनाई थी ना, तो हम एक फंक्शन छोटा सा किया था मिलाद, तो फिर मैंने इनको कल दोनों को कहा, मैंने कहा आप उधर मेरे साथ, ये रात हमारे साथ पहले मीरब के साथ सोया रहा है, फिर उसके साथ मेरे पास आ गया सुबह के टाइम, तो इधर ही था।
हम्म, हम्म। जाना है, हाँ जी। बल्कि लोग व्लॉग में देखते ही होंगे, हम देखते ही हैं कि अक्सर आप इसके साथ इनको मिलने जाती हैं तो इसको गोद में उठा के लेटी होती हैं या इसको खिला रही होती हैं, तो ये सारा कुछ तो आप देखते ही होंगे।
हाँ हाँ,
लेकिन आज कौसर से भी बात हो गई और कौसर ने भी बता दिया कि माशाल्लाह आपस में दोनों बहुत खुश हैं।
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह।
हाँ जी, और अल्लाह पाक इनको हमेशा खुश रखे।
ये छोटी सी ज़िंदगी है साइमा, क्या करना है, जल जल के लड़ाई करके झगड़े करके क्या करना मैंने।
लोग नहीं समझते।
देखें मेरा बच्चा बड़ा है, सोलह साल का है, वो जवान है, अभी नई नई शादी हुई है, दोनों मियाँ बीवी हैं घर में, ज़ाहिर सा, एक साल ही हुआ है सा, मैं तो नई नई शादी सारी ज़िंदगी मानती हूँ, मैं कहती हूँ सारी ज़िंदगी बंदा दुल्हन ही बुलाए।
हम्म। ऐसा ही है, जब भी आप सेलिब्रेट करें, आप नए हैं।
हाँ नए हैं तो ये जो है ना, ये दुल्हन जो है ये पुरानी नहीं है, ये नई दुल्हन है आपके सामने और नए एक बेबी के साथ। ये मोहब्बत के फिर तकाजे होते हैं, फिर ऐसे बेबी आ जाते हैं।
ऐसा ही है। वो तो
सॉरी।
ਨਹੀਂ ਸੌਰੀ ਕਿਸ ਗੱਲ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ?
इस दफ़ा मुझे एक पोस्ट आई कि फैसलाबाद में एक ही दिन में पचास हज़ार बच्चों की पैदाइश हुई है। मैं क्या कम तीस ही हो गया कि पिछले पिछले साल ना शादियां जितनी हुई थी अब और इस साल इतनी शादियां हुई और अगले साल देखिएगा माशाल्लाह।
वो तो बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है आबादी में। ऐसे माशाअल्लाह उनका फिर रिजल्ट तो निकलना है।
तो वो पचास हज़ार में से ये किसकी भी एंट्री हुई है दिसंबर में, बल्कि ये हुआ है उनतीस अक्टूबर को, उनतीस अक्टूबर को ये हुआ था।
हम्म।
तो अब माशाल्लाह ये दो माह का हो गया। तो ये एक प्यार मोहब्बत की बातें थी और एक मजाक की बातें थी। ये छोटी बहन है और मैं चाहूँगी कि मैं इनसे पहले मरूँ ताकि मेरे
अल्लाह ना करे।
अल्लाह ने आपसे बहुत बड़े बड़े काम लेने हैं, आपके बड़े ज़िम्मे लगाए मैंने।
मेरे जाने के बाद मेरे जाने के बाद इनको मेरी कमी फील हो कि कोई मेरी बड़ी बहन थी।
नहीं
तो मैं चाहूँगी कि मैं इनसे पहले मरूँ और इनकी अल्लाह लंबी ज़िंदगी करे।
नहीं नहीं, ऐसी बातें ना ना करें आप।
और <laughs>
ये देख लें माशाल्लाह प्यार है और इसी तरह ये होती हैं। जब कभी मैं इनके घर आती हूँ तो उज़्मा आपी कहेंगी कि कौसर पानी ले आओ, चाय ले आओ, और यकीन करें कि उनके मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकलता, वो उसी तरह से लेकर आती है।
हाँ नहीं नहीं बड़ी अच्छी है ये, बड़ी अच्छी है मेरी मेरी छोटी बहन।
तो कभी हो जाता है दिल में शिकवे, लेकिन माशाल्लाह आपस में बहुत प्यार है। अल्लाह पाक इनको हमेशा खुश रखे, इसी तरह शाद और आबाद रखे और उज़्मा आपी को कायम रखे, उनको सेहत वाली ज़िंदगी दे, क्योंकि इन्होंने बड़े बड़े काम करने हैं अभी और बहुत बड़े बड़े काम करने हैं और बहुत से लोग इनके मुंतज़िर हैं।
हाँ आमीन इंशाअल्लाह।
अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और इन दोनों के लिए प्यारा सा एक कमेंट नहीं तो एक वर्ड ज़रूर लिखिएगा, ज़रूर लिखिएगा और
कमेंट करिएगा कौसर के लिए लाजमी, मेरे लिए तो लिखते ही हैं, कौसर के लिए सारे कमेंट और इसके लिए होने चाहिए।
ज़रूर, और इस छोटे से बेबी के लिए भी ज़रूर प्यारा सा कमेंट कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और ये जो आपके दिल में या दिमाग में जो भी नेगेटिविटी है अगर उसको थोड़ी देर के लिए साइड पर रख दें तो ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है।
हाँ, और मेरी अम्मी ने इसका नाम रखा है, इसकी नानों ने, यानी कि देखें कि मेरे घर वाले ने जो है उन्होंने भी कौसर को पूरे तरीके से welcome किया है।
बिल्कुल।
मेरी अम्मी ने इसका नाम रखा है हमज़ा, मोहम्मद हमज़ा। मीरब ने रखा है यूसुफ, उसने रखा है मोहम्मद यूसुफ, इसकी बहन ने, और अम्मी ने रखा है मोहम्मद हमज़ा। तो उसके नाम की लाज भी रखी कि अम्मी का नाम रखा गया।
हम्म।
तो क्या कौसर की अम्मी नहीं थी, लेकिन अम्मी की कमी मेरी अम्मी ने कंप्लीट कर दी। जी।
बिल्कुल।
जी मेरी अम्मी बिल्कुल, मेरी अम्मी मैं बचपन में थी जब मेरी अम्मी फौत हो गई थी, तो अब अल्लाह का शुक्र है दो दो माएँ, एक सास और एक नानी।
हम्म।
और इनकी आंखों में आप आंसू देख सकते हैं कि माँ का जिक्र आया तो इनकी आंखों में लिटरली आंसू आ गए हैं।
और लेकिन इनकी ज़िंदगी में कोई ऐसी महरूमी नहीं है माशाअल्लाह से इतना प्यार इनको दिया गया और यहाँ आकर इनको इतनी ज़्यादा अच्छी कंपनी मिली है कि ये देख लें आप आपको नज़र आ रही है कंपनी।
हाँ।
<laughs> तो अल्लाह ताला इनको इसी तरह हमेशा खुश रखे अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा इजाज़त दीजिएगा।
आमीन।
अल्लाह हाफ़िज़।